अस्सलामुअलैकुम friend, Mou kitchen and lifestyle में आप सभी को स्वागत है। आज हम बनाएंगे Icing Sugar, जो Cake के ऊपर जो हम क्रीम लगाते हैं वो क्रीम में बहुत सारे मिठाई जैसे Sandesh, पेड़ा, Lassi, बहुत कुछ चीज़ में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, हम बना लेते हैं Icing Sugar, जो बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम खर्चा में हम इसको बना के रेडी कर सकते हैं। मार्केट जैसा Icing Sugar हम घर पे ही बनाएंगे, लेकिन हमारा Icing Sugar में कोई केमिकल नहीं होगा। तो चलिए Icing Sugar बनाना शुरू करते हैं। Icing Sugar बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम चीनी लिया। आप चीनी बारीक या मोटा कुछ भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पे मीडियम चीनी यूज़ कर रही हूँ। और मुझे चाहिए एक मिक्सी। आपके पास मिक्सी नहीं है तो आप सिलपट्टा में भी Icing Sugar या आइसिंग Powder जो भी आप बोलते हो वो बना सकते हो। यहाँ पे मैंने एक मिक्सिंग जार ले लिया। मिक्सिंग जार के अंदर Sugar को डाल देती हूँ। इसका ढक्कन लगा के हम 4 से 5 सेकंड के लिए इसको पीसेंगे, लेकिन 2-1 सेकंड पीसने के बाद हम मिक्सी को बंद करेंगे। ये पीसने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। 2 सेकंड पीसने के बाद हम मिक्सी को चेक करेंगे। अच्छे से पीस जाएगा तो हम नहीं चलाएंगे, नहीं तो और 2-1 सेकंड के लिए हम इसको पीसेंगे। एक बार में आप ज़्यादा टाइम ना चलाइए मिक्सी को, नहीं तो आपका जो Powder है Sugar Powder में लम्स वगैरह आ सकता है। आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा हमारा जो Powder है Sugar Powder वो बन के रेडी हो गया है। आपको लग रहा है तो आप एक बार छन्नी से इसको छान सकते हो, लेकिन मेरे को छन्नी से छानने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसको हम एक एयर टाइट बॉक्स में डाल के रख सकते हैं। आप इस टाइम में 1 या 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर व कॉर्नफ्लेक्स मिला के आप रख सकते हो। इस तरह से भी इसमें लम्स वगैरह नहीं पड़ेगा। मैंने यहाँ पे कुछ भी यूज़ नहीं किया। इस तरह से मैं इसको बनाती हूँ और ऐसे बाहर ही रख देती हूँ। मैं बहुत ही कम बनाती हूँ, 250 ग्राम करके, इसलिए मैं इसमें कुछ भी नहीं मिलाती हूँ। आप ज़्यादा दिन स्टोर करके रखना चाहते हो तो आप मिला सकते हो। मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक करना। Thank you so.